Hello everyone, Dark Lykan Tech में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत ही ज़्यादा ऑसम एंड फैंटास्टिक हो गया। आज हम लोग फिर से आगे एक अनदर वीडियो के साथ और साथ ही साथ में आए एक न्यू सेटअप के साथ। तो कैसा लग रहा है आप लोगों को मेरा ये न्यू सेटअप और कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो दोस्तों अब आ जाते हैं अपने टॉपिक पर। तो i phone 13 को मैं प्रीवियस 1.3 ईयर से लगभग यूज़ कर रहा हूँ। उसके ओवरव्यू बैक पैनल सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि इसका एक्सपीरियंस मेरा कैसा रहा है। तो इसमें आती है सर्मिक शील्ड की प्रोटेक्शन, मतलब बैक ग्लास जो आता है इसका वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मतलब अभी तक कोई ना क्रैक आया ना स्क्रैच आया उस पर, मुझे अभी तक कोई फील नहीं हुआ। मैंने रगड़ तरीके से यूज़ किया, मैंने कोई प्रोटेक्शन नहीं यूज़ किया है। उस सिर्फ और सिर्फ एक बैक केस यूज़ करता था, जिसकी वजह से कैमरा बम्प पे इस पर प्रोटेक्शन थोड़ी मिल जाती थी। अब कैमरा प्रोटेक्शन की अगर बात करें तो इसकी जो कैमरा लेंस है उसमें ऑलरेडी सफायर ग्लास यूज़ किया गया है, उसमें स्क्रैच वगैरह मुझे अभी तक बिल्कुल फील नहीं हुआ। और मैं definitely as a content creator, as a blogger, मैं कोई प्रोटेक्शन अगर यूज़ करता हूँ तो मुझे ना कैमरा क्वालिटी से भी कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। सो मैं ये चाहता नहीं था, तो मैंने दैट्स वाई कोई भी कैमरा प्रोटेक्टर वगैरह जो आफ्टर मार्केट आते हैं अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से तो मैं परचेज कर सकता था, मैंने नहीं परचेज किया। ऑफलाइन मार्केट में मिलता वो भी परचेज कर सकता था, नहीं किया क्योंकि मुझे नहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना था। बैक पैनल में ओवरऑल यही है। और दोस्तों इसके अंदर जो एल्यूमिनियम बॉर्डर्स वगैरह दिए गए वो भी काफी सेफ फील कराते हैं और बॉक्सी डिजाइन तो इसका थोड़ा सा यूनिक ही लगता है। और बेसिकली जितने भी i phone सीरीज के जो प्रीवियस फोन आए थे उसके कंपेयर में बोलूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा सही लगा है। और रही बात कैमरा लेंस की डायगोनल डिजाइन की, तो i phone 13 में, i phone 14 में और i phone 15 में सेम डायगोनल डिजाइन ही i phone के लेंस का आएगा। तो बेफिक्र रहो यार, डिजाइन को लेके आप ट्रेंडिंग में ही रहोगे, आप बैकवर्ड नहीं जाओगे। i phone 12, i phone 11 इस टाइप नहीं जाओगे, थोड़ा सा अपग्रेड ही रहेगा। अगर आप लोग i phone 13 और i phone 14 और i phone 15 भी अगर फोन लेते हैं और उसका बेस वेरिएंट परचेज करते हैं तो बिल्कुल सिमिलर सिमिलर सा फील देते हैं। कोई भी आपको ये चीप वाला फील नहीं देगा कि i phone 13 चला रहे हो i phone 14 बिसाइड अगर कोई लोकल फोन चाइनीज वाला लेके आके आपके सामने शो ऑफ करता है तो बैक पैनल सेम ही लगता है। i phone 13 का जो बॉक्सी डिजाइन है ये प्रीवियस टाइम में जो 4S और 5S आता था उस टाइम में जो बॉक्सी डिजाइन, तब से ही मैं अट्रैक्ट था इस डिजाइन को लेके। फाइनली i phone जो था 13 जब मैंने परचेज किया तब मैं यार मैं फ्लैट हो गया था इस डिजाइन को लेके, मुझे बहुत अच्छा लगता है। बट मे बी शायद सुनने को यार i phone 15 में ये डिजाइन थोड़ा सा चेंज होने वाला, थोड़ा कर्वनेस दिखाएंगे जैसे हैंड में ग्रिप अच्छी आए, दैट्स वाई. बट ये डिजाइन बिल्कुल सेफ है। और ड्रॉप वगैरह को लेके मेरे फोन 2 से 4 बार गिर चुका, ज्यादा ही बार गिरा होगा, बट केस के साथ गिरा है तो इसलिए कोई बम्प वगैरह नहीं आया। विदाउट केस अगर गिरता है तो एल्यूमिनियम जो फ्रेम है इसका वो छोटा छोटा बम्प ले सकता है। मेरे इस फोन में अभी तक कोई भी इशू नहीं आया, ना कोई स्क्रैच है ना कोई बम्प है, बिल्कुल सेफ वर्क कर रहा है क्योंकि मैं इसमें अभी कोई आर्मर केस यूज करता हूँ रिंके का, तो वो वाला केस अभी तक यूज कर रहा हूँ। अब दोस्तों बात कर लेते हैं i phone 13 के सिक्योरिटी के लिए। तो सिक्योरिटी में से मिलता है फेस अनलॉक, जो कि मुझे कभी कभी फील होता है, फिंगरप्रिंट सेंसर की कमी ढंग से फील होती है। अब बहुत से लोग बोलेंगे फेस अनलॉक काफी अच्छा हो चुका है समय के साथ। iOS 16 पे अगर आपका फोन टेढ़ा मेढ़ा सीधा उल्टा कैसा भी रखा हो, आपका फोन हर टाइप से फेस अनलॉक कर देता है बहुत ईजिली, और मास्क के साथ भी आप फेस अनलॉक कर लेता है और फ्लॉलेस वर्क करता है। ऐसा नहीं बोलूंगा कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मुझे कहीं ना कहीं यार फिंगरप्रिंट सेंसर की कमी फील होती है कभी कभी। जैसे अगर फेस अनलॉक करना चाहते हैं तो नहीं होता, अगर, अगर उस पर पिन डालने की कोशिश करता हूँ तो कभी कभी ना बहुत टाइम लग जाता है, वो आता ही नहीं है। फेस अनलॉक के लिए रिजेक्शन हो जाता है, बार बार करने की कोशिश करता हूँ, मुझे पर्सनली कभी कभी फील होता है। iOS 16.4.1 का जब से अपडेट आया परफॉर्मेंस और बैटरी दोनों इंप्रूव हुई है। इससे पहले जो प्रीवियस दो अपडेट आए थे, उसमें बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो रहा था सिक्सटीन पॉइंट थ्री इन दोनों में बहुत ज़्यादा मेजर इशूज आ रहे थे बग्स वगैरह काफ़ी थे। एक अपडेट में तो ऐसा हुआ था कि बैटरी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा डिग्रेड हो गई थी और दूसरे अपडेट में ये होता परफॉर्मेंस डिग्रेड हो गई थी बैटरी लाइफ ठीक हो गई। तो ये चीज़ दोनों में खराब थी। बट जो फाइनल अपडेट आया सिक्सटीन पॉइंट फोर पॉइंट वन का, इसमें बैटरी और आपका परफॉर्मेंस दोनों इंक्रीज हुआ है। तो ये चीज़ अच्छी है। जब परफॉर्मेंस और बैटरी की बात करें तो बैटरी के बारे में बताना चाहूँगा गाइस स्टार्टिंग में जब मैंने i phone 13 परचेस किया तो बैटरी यार बैटरी लाइफ के बारे में इतना बोलूँगा चुम्मेश्वरी बैटरी लाइफ थी और मज़ा आता था उस फोन को यूज़ करके। होल डे मतलब आराम से निकल जाता था, कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं होती थी। और फिलहाल अभी के बारे में बात करूँ तो मुझे कम से कम ये फोन को दो बार स्टिल चार्ज करना पड़ता है, तब जाके मेरा पूरा दिन चल पाता है। वो भी इसलिए क्योंकि मैं फोन को ना थर्टी से लेकर एट्टी परसेंट तक चार्ज करता हूँ, मतलब फिफ्टी परसेंट कैरी करता हूँ, फिफ्टी परसेंट जूस यूज़ करूँगा फिर से दोबारा चार्ज पर लगा देता हूँ, थर्टी परसेंट से बिलो जाने नहीं देता हूँ। सो कभी कभी ऐसा होता है, जब भी मैं फोन को हंड्रेड परसेंट चार्ज कर लेता हूँ और हंड्रेड से जीरो पे लाने की कोशिश करता हूँ, तब ये phone something six to six point five hours तक का आराम से बैटरी बैकअप दे देता है, सेवन आवर्स प्लस भी चला जाता है। तो बैटरी बैकअप को लेकर मुझे अभी कोई कंप्लेन नहीं है। फिलहाल पहले से बैटरी बैकअप कम हुआ है। और जो मेरी फोन की बैटरी हेल्थ है प्रेजेंट टाइम में वन पॉइंट थ्री ईयर्स में जो डिग्रेड हुई है वो है एट्टी सेवन परसेंट मेरी बैटरी हेल्थ अभी बची हुई है फोन में। वैसे गाइस काफी लोगों के मिक्स ओपिनियंस वगैरह आ रहे हैं कि कैमरा डिग्रेड हुआ है समय के साथ अपडेट देने के बाद, क्योंकि सुपीरियर i phone 14 को दिखाना है। बट i phone 14 का कैमरा और i phone 13 का कैमरा मुझे ज्यादा कोई बड़ा मेजर डिफरेंस फील नहीं हुआ कि मुझे i phone 14 लेना चाहिए। अब आईफोन 15 आता है तब देखते हैं क्या डिफरेंस आता है, बट फिलहाल मुझे i phone 13 का कैमरा अभी स्टिल अच्छा लगता है, मुझे कोई ऐसा फील नहीं हुआ कि डाउनग्रेड वगैरह किया गया है। अब इस फोन के डुअल स्पीकर्स के बारे में बात कर लेते हैं। स्टीरियो स्पीकर, यार शुरुआत से मैं इस फोन के स्पीकर्स पर फैन रहा हूँ। मैंने नथिंग फोन लिया, मेरे पास के ट्वेंटी प्रो था, इससे पहले भी एक फ्लैगशिप वन प्लस का भी फोन था, उन सारे स्पीकर्स के मैंने सुन रखा है। क्रिस्प भी है, क्लियर भी है और बेस वगैरह भी फील होता है, बहुत ज्यादा सही लगता है। मल्टीमीडिया कंजम्पशन के लिए यार स्पीकर्स बहुत बढ़िया तरीके से धमाका मचा रहे होते हैं। जानता हूँ मार्केट में काफी ज्यादा फोन्स अवेलेबल हैं जो इससे भी अच्छी लाउड और क्रिस्प क्लियर आवाज प्रोड्यूस करते हैं, बट जिस प्राइस रेंज में मैंने लिया तो मैं फुल्ली सेटिस्फाइड हूँ। और 1.3 ईयर्स में मुझे अभी तक इसमें कोई भी ऐसे डाउनग्रेड होते हुए ऑडियो में फील नहीं हुआ, ना स्पीकर फट रहे हैं, ऑडियो क्वालिटी एकदम टॉप नॉच है अभी भी फिलहाल। तो i phone 13 के ऑडियो क्वालिटी से इंप्रेस होकर आ जाते हैं हमारे हैप्टिक और वाइब्रेशंस पर। तो हैप्टिक के बारे में यार क्या बोलूं, मैं इतना बोलूंगा आपको हर एक सिंगल चीज में आपको हैप्टिक फील होता है। वॉल्यूम अप डाउन करते हो उसमें होता है, फेस अनलॉक लॉक करते हो तब भी आपको फील होता है, रिसेंट ऐप्स को भी ओपन करोगे तो भी होगा, अगर कोई ब्राउजिंग वगैरह करते हो, क्लिक वगैरह करते हो, बहुत शानदार तरीके से वर्क करता है। जब भी कॉल वगैरह आती है तो वाइब्रेशन वगैरह जो होते हैं वो भी जेन्युइन मतलब क्लास फील कराते हैं। यार हैप्टिक क्या चीज होती है, मैंने i phone 13 में जिस तरीके से फील किया है, मैंने प्रीवियस जितने भी फोन मैंने यूज किया उतना नहीं फील किया था। अब आ जाते हैं वाइब्रेशन पे, तो वाइब्रेशन भी अपने ठीक है, आप इसमें कस्टमाइज वाइब्रेशन कर सकते हो। आपको कोई कॉल करता है तो आपको जिस पैटर्न में आपको वाइब्रेशन सेट करने हो हैप्टिक के साथ साथ आप वैसा आप सेट करके आप प्ले कर सकते हो। आपके कॉल आएगा तो आप हार्ट बीट की तरह कर सकते हो, टिक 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 टिक, आप मतलब ओवरऑल वाइब्रेशन को भी बहुत अपने तरीके से मेंटेन कर सकते हो। हैप्टिक और फीडबैक दोनों फ्लैगशिप लेवल को मेंटेन करते हैं। अगर आप लोग i phone 13 ले रहे हो तो डिसअपॉइंट बिल्कुल नहीं होने वाले, बहुत शानदार एक्सपीरियंस देने वाला है, क्योंकि मैं अभी तक इसका फील कर रहा हूँ। अगर दोस्तों अगर डुअल सिम यूजर हो तो डेफिनेटली गाइस i phone 13 में डुअल सिम सपोर्ट आता है। एक होती है सिंगल, आपका सिंगल सिम स्लॉट आता है और एक ई सिम का सपोर्ट भी मिलता है। तो आप लोग कोई परेशानी की बात नहीं है, अगर आप जियो यूज़ करते हो, एयरटेल यूज़ करते हो, कोई भी सिम यूज़ कर सकते हो, तो आपका इंडिया में ऐसी टेक्नोलॉजी है, अब तो सिम कन्वर्ट हो जाती है। ई सिम को कन्वर्ट मैंने ऑलरेडी कर रखा है, अपने जियो को कन्वर्ट वाला मैंने करके डाल दिया है। और आप लोगों को अगर ई सिम कन्वर्ट करना नहीं आता अपनी फिजिकल सिम को, तो आप लोग मुझे बताइएगा, तो मैं उसका भी एक सेपरेट वीडियो बना के डाल दूंगा। मैंने ई सिम अपनी जियो को कर रखा है, आप लोग इस टाइप से यूज़ कर सकते हो और कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। सिंगल सिम यूज़ कर रहे हो सिंगल सिम यूज़ करो, डुअल सिम यूज़ करनी तो वो भी ऑप्शन आपका अवेलेबल है। तो ई सिम का सपोर्ट भी बढ़िया चीज़ है, आप लोग करके देखो, मजा आएगा। फाइव जी का भी सपोर्ट इस फोन में आ चुका है, वो बात अलग है, आपकी जगह जगह पर भी डिपेंड करता है। बहुत सारी जगह पे फाइव जी अभी सपोर्ट नहीं कर रहा। इवन मेरी लोकेशन में, मेरे होम लोकेशन पर भी फाइव जी सपोर्ट अभी नहीं आ रहा, इवन जियो का, वी आई का, किसी भी का। ओवरऑल सारी चीज़ें तो फोन में बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। बात कर लेते हैं मेन डिस्प्ले के बारे में, जो हमारा फ्रंट में हम लोग ट्वेंटी फोर सेवन इसको यूज़ करते हैं ना, हम देखते हैं तो मतलब डिस्प्ले तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल लगता है। तो इसमें आता है आपका 6.1 इंच का ओलेड डिस्प्ले आता है, जो कि अपनी एच डी आर पीक ब्राइटनेस होती है इसकी ट्वेल्व हंड्रेड निट्स तक जाती है। और जो इसकी एवरेज जो पीक ब्राइटनेस है, जो आपके नॉर्मल यूज में आप यूज़ करते हो डायरेक्ट सनलाइट वगैरह में, तो एट हंड्रेड निट्स की आती है, जो कि मुझे बिल्कुल भी कम फील नहीं होती है। हालांकि मेरे पास एक नथिंग फोन वन मैं यूज़ कर रहा हूँ, उसमें फाइव हंड्रेड निट्स तक ही पीक ब्राइटनेस जाती है, डायरेक्ट सनलाइट में सिक्स हंड्रेड निट्स तक टच कर पाती है, बट मुझे कहीं ना कहीं वो ड्रॉबैक फील होता है उस फोन में। बट i phone 13 में यार सच में बोलूंगा, डायरेक्ट सनलाइट में हार्श कंडीशन में भी मुझे बिल्कुल भी ब्राइटनेस कम फील नहीं होती, बहुत ज्यादा मुझे सही लगी है। इससे मुझे ये फील होता है कि एवरेज ब्राइटनेस भी ना 800 से लेकर 1000 निट्स तक अगर होती है ना, तो वो चीज़ अच्छी है, एडवांटेज है। मतलब आप डायरेक्ट सनलाइट में आपको हाथ रख के, छुपा के, शेडो बना के देखने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी। इस फोन के अंदर जो ट्वेल्व हंड्रेड की पीक ब्राइटनेस है, वो एच डी आर कंटेंट देखते टाइम पे यार कंटेंट कंज्यूम करने में मजा आता है। बट जब एक बड़ी डिस्प्ले वाले फोन से मैं छोटे फोन के डिस्प्ले पर जब आया, सिक्स पॉइंट वन इंच के डिस्प्ले पर आया, तो मुझे ऐसा फील होता था कि मुझे फोन डिस्प्ले छोटा है। बस एक से दो दिन तक मुझे फील हुआ। जब मैं डे टू डे टाइम पर यूज करता रहा तो मुझे एक टाइम पे ये फील हुआ कि यार ये डिस्प्ले ना परफेक्ट है मेरे हाथ के हिसाब से। गेमिंग करते टाइम पे मुझे फील होता है डिस्प्ले थोड़ा सा छोटा है, ईमानदारी से जो मुझे लग रहा है, छोटा थोड़ा सा फर्क आता है। डे टू डे टाइम पे जब आप यूज करते रहोगे तो अडेप्ट कर लोगे सिचुएशन को, तो आपको कोई प्रॉब्लम फेस नहीं होगी। ओवरऑल इस फोन की क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी और कलर क्वालिटी, पीक ब्राइटनेस सबको तो ओवरऑल बताऊं तो सुपर क्वालिटी है यार, मतलब मजा आ जाएगा। i phone 13 के अंदर जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज मुझे इस डिस्प्ले पैनल में जो फील होता है वो है सिक्सटी हर्ट्ज का डिस्प्ले। यार अभी भी स्टिल आप दे रहे हो, फिर भी सिक्सटी हर्ट्ज का पैनल होने के बाद भी सिक्सटी हर्ट्ज का फील नहीं होता, इतना स्मूथ वगैरह यूआई है, सब कुछ बढ़िया है। बट स्टिल आप गेमर वगैरह हो, कम से कम आप लोगों को नाइन्टी हर्ट्ज तक का डिस्प्ले पैनल देना चाहिए था। फिर फिलहाल ठीक है, एवरेज सब बढ़िया काम करता है। जब मैं डिस्प्ले के बारे में बात कर ही रहा हूँ तो मुझे जो फील हुआ मैंने आप लोगों को बताया, सिक्सटी हर्ट्ज आप लोगों को कम फील होगा डेफिनेटली। बट इसके अलावा जो अदर थिंग्स है, मतलब जो इसके बढ़िया बढ़िया से फीचर है, जो एडवांटेजेस है, उसके चक्कर में सिक्सटी हर्ट्ज कहीं ना कहीं छुप जाता है, तो आपको कमी फील नहीं होगी। परफॉर्मेंस वगैरह की जब बात कर ही रहे हैं साथ में, तो मैं बात करता हूँ उस फोन के परफॉर्मेंस के ऊपर। तो दोस्तों अगर आप लोग गेमर हो, बीजीएमआई वगैरह खेलते हो, तो गाइस सिंगल वर्ड में बोलूंगा, गेमिंग के लिए i phone से बेटर कोई भी फ़ोन नहीं है। कितने भी अच्छे गेमिंग फ़ोन आ जाएं, कितने भी अच्छे आते रहें मार्केट में, अगर वन ट्वेंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले पैनल अगर आपके फ़ोन में आ रहा है, इसका प्रोसेसर बहुत कैपेबल है, आपको ग्राफिक्स काफ़ी इंप्रूव मिलेंगे, हाई इंटेंस गेमिंग कर सकते हो, बैटरी ड्रेन भी कम होती है गेमिंग के साथ साथ, मतलब आपको ओवरऑल एक्सपीरियंस ना गेमिंग के टाइम पे टॉप नॉच मिलेगा। आपको कोई एडिटिंग वगैरह वाला वर्क करना है तो मैंने अभी फोर के एडिटिंग वगैरह मैं करता हूँ, फोर के शूट करता हूँ, तो मैंने बहुत टाइम से i phone पे ही एडिट करता था, मेरा परफॉर्मेंस के हिसाब से बता रहा हूँ, कलर ग्रेडिंग करता हूँ मैं बहुत ज़्यादा, हर छोटी छोटी क्लिप पे भी कलर ग्रेड करता था, इस पर एक्सपोर्ट करता था, एक्सपोर्ट भी काफ़ी फास्ट हो जाता था, मतलब आधे घंटे में सोलह सत्रह मिनट या बीस मिनट की वीडियो एक्सपोर्ट कर देता था। कभी कभी थोड़ा टाइम ज़्यादा ले लेता था, बट मुझे कभी इतना ज़्यादा फील नहीं हुआ। हीटिंग इशूज भी मुझे ज़्यादा फील नहीं हुआ। समर्स में मैंने यूज़ किया, दूसरा समर स्टार्ट होने को आ गया है, बट मुझे अभी तक कोई हीटिंग इशूज ज़्यादा फेस करने को नहीं मिला, बढ़िया तरीके से चल रहा है। बैटरी परसेंट मैंने बता दिया, eighty seven percent battery health है अभी प्रेजेंट टाइम इसकी। ओवरऑल स्टिल ये फोन वर्थ है मेरे हिसाब से, और मैं अभी भी इसको एक साल और अभी एक्सटेंड करूंगा, इस फोन को मैं रखने वाला हूँ। मे बी शायद इस फोन को ना भी हटाऊं क्योंकि मेरा फेवरेट है, और स्टिल मैं अभी तक इस पर ब्लॉगिंग वगैरह और वीडियोस वगैरह शूट करता रहता हूँ, अभी कर रहा हूँ और करता रहूंगा फ्यूचर में। प्रीवियस सेल आई थी उसमें फ्लिपकार्ट में समथिंग फोर्टी एट थाउजेंड का, फोर्टी नाइन थाउजेंड का मैंने फोन दो परचेज किए थे, तो एक फ्रेंड के लिए, तो मैंने तो वो लोग अपना यूज करते हैं आराम से, उनको भी कोई दिक्कत नहीं। सेल अगर इससे भी नीचे ज़्यादा सेल जाती है, फोर्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड में अगर आता है तो यार वैल्यू फॉर मनी होगा डेफिनेटली, मैं ये बात बोलूंगा। अगर दोस्तों मेरे पास बजट ना फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड का अगर मेरे पास बजट है और मुझे कोई फोन सेलेक्ट करना हो कैमरा और गेमिंग के लिए, सिर्फ और सिर्फ कैमरा और गेमिंग के लिए मुझे दोनों अपने एक टॉप नॉच क्वालिटी में चाहिए, तो मैं i phone 13 को स्टिल परचेज करूंगा। अगर फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक का भी मुझे i phone 13 अगर स्टिल अभी भी मिलता है तो, अगर मेरे पास i phone 13 नहीं होता तो मैं उसको ही कंसीडर करता, क्योंकि कैमरा बढ़िया है, आपका गेमिंग के लिए बेस्ट है, बैटरी लाइफ बढ़िया है, प्लस आपकी ब्रांड वैल्यू बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तो आप लोगों को भी पता है, मुझे भी करता है, सबको करता है यार, कहीं ना कहीं आप एक्सेप्ट करो या ना करो, एक ब्रांड वैल्यू ना बहुत अचीव करती है। एक टाइम पे वन प्लस का बहुत बड़ा ब्रांड था, तो वन प्लस अगर किसी के पास होता था तो वो भी वन प्लस का यार फोन चला रहे हो, तो वो क्लास मेंटेन करता था। तो वैसे ही i phone तो यार बहुत टाइम से अपना ब्रांड वैल्यू बना के चला है। बट मैं फिलहाल एक बात बोलूंगा, अगर सेल में आप लोगों को फोर्टी फाइव थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड का ये फोन नहीं मिलता है तो आप लोग ना सेकंड हैंड ऑप्शन की तरफ जा सकते हो, बढ़िया से बढ़िया कंडीशन में फोन फोर्टी फाइव थाउजेंड तक का i phone 13 मिल सकता है। बैटरी हेल्थ वगैरह देखना, उसके हिसाब से परचेज कर लेना, बट बहुत अच्छा होगा। और कैमरे के हिसाब से मैं बताऊंगा, अब ओवरऑल सारी चीजों को साइड में कर लेते हैं, अब कैमरा के हिसाब से बात करते हैं। तो बेसिकली मेरा मेन प्रायोरिटी कैमरा ही था और वीडियो का था। अगर वीडियो आपकी मेन प्रायोरिटी है ना, आपके पास अफोर्डेबल चीजें नहीं है, आप वन लाख या टू लैक्स का कैमरा अफोर्ड नहीं कर सकते हो, तो दोस्तों आपके पास एक ही ऑप्शन बचता है, i phone सबसे अच्छा क्लास का ले लो, i phone 14 और i phone 15। इनका मेन सेंसर काफी ज्यादा कैपेबल होता है, फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे सपोर्ट करता है, आपका वाइड एंगल, मेन सेंसर और फ्रंट कैमरा भी, आपका तीनों camera four K sixty F P S video support करते हैं और स्टेबलाइजेशन भी बहुत अच्छा है। आपका i phone 13 में बिल्कुल फील नहीं होगा, i phone 15 में और i phone 14 में बहुत ज़्यादा इंप्रूव हुआ है, एक्शन मोड भी दे दिया है, बट इतना ज़रूरत नहीं पड़ती। बट एक जो इसका जो फीचर है मुझे कैमरे का जो मैंने अभी तक यूज़ नहीं किया ईमानदारी से, वो है सिनेमैटिक शॉट। टेन एट्टी थर्टी F S पर रिकॉर्ड करता है, बट मैंने इसको अभी तक का यूज़ नहीं किया है, बट मुझे ज़रूरत भी फील नहीं हुई, बट फिलहाल वो भी बहुत अच्छा फीचर है। अगर आप लोग यूज़ करते हो तो आप लोगों के लिए भी अच्छा है, बट मुझे वीडियो क्वालिटी से कभी डिसअपॉइंट नहीं हुआ और फोटोज़ वगैरह के लिए बहुत ज़्यादा शानदार वर्क करता है। तो इस प्रोसेसर की जो पोटेंशियल है स्टिल 2023 के अंदर बहुत ज़्यादा कैपेबल है, मतलब आपको प्रॉमिसिंग परफॉर्मेंस देगा। अगर आपको ये फोन फोर्टी फाइव थाउजेंड से लेकर फिफ्टी थाउजेंड के रेंज में अगर ये फोन स्टिल आपको 2023 में मिलता है तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा आप 2023 में इस फोन को जरूर कंसीडर करो। अगर सेकंड हैंड ले रहे हो, कंडीशन बढ़िया है, बैटरी हेल्थ अच्छी है, तो फोर्टी फाइव थाउजेंड से लेकर फोर्टी थ्री या फोर्टी फाइव समथिंग अप्रॉक्स अगर ऐसा पड़ता है तो आप लोग ले सकते हो। बस मैं इतना बोलूंगा, मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस 1.3 ईयर्स में मैं बिल्कुल भी बोर नहीं हुआ, सब कुछ बढ़िया था। यूजर एक्सपीरियंस के बारे में बात करूँ तो यार आईओएस मुझे पर्सनली उतना फेवरेट नहीं है, बट इसके जो फीचर्स हैं, इसकी स्टेबिलिटी है, इन सब चीजों के चक्कर में मुझे फोन पसंद है। एक नहीं कहते हैं कि आईओएस लवर, तो उसमें एक एड ऑन नंबर हो चुका है। एक टाइम में मैं स्टिल हेट करता था बट अभी मुझे पसंद है पर्सनली तो मेरा एक्सपीरियंस ओवरऑल यही है। अगर आप लोगों ने कभी यूज़ नहीं किया आईओएस लेना चाहते हो फ़र्स्ट फोन आपका i phone होना चाहिए तो i phone 13 को आप हाईली रिकमेंड कर सकते हो। आपको ओवरऑल सारे एक एक फीचर मिल जाएंगे, बस वन ट्वेंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले नहीं मिलेगा। अगर मैं एक रिव्यूअर्स के तौर से हटके अगर मैं बात करूँ तो गाइस इतना बोलूंगा यार वर्थ है, आंख बंद करके i phone 13 को ले सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और इतना टेंशन मत लो, जितना सोचोगे इतने वीडियोस देखोगे उतना ज्यादा कंफ्यूजन में आओगे। बस मैं इतना बोलूंगा, मैं टाइम से यूज कर रहा हूँ, मैंने एटी थाउजेंड का परचेस किया था, स्टिल फिफ्टी थाउजेंड का अगर प्राइस ड्रॉप हुआ है ना तो मुझे कहीं ना कहीं फील होता है बुरा। बट मैं सोच जब देखता हूँ ना कि फिफ्टी थाउजेंड मेरे फ्रेंड वगैरह ने लिया, किसी कोई और ले रहा है, तो यार वैल्यू फॉर मनी फोन है, आंख बंद करके जा सकते हो, क्योंकि इसका कैमरा एकदम फाड़ है। गेमिंग के लिए एकदम मस्त है। मैं अभी भी गेमिंग करता हूँ, फोन स्टिल गर्म नहीं होता यार, मैं कितना भी हॉट टेम्परेचर वगैरह में होता हूँ, फोन एकदम मस्त है। सारी चीजें मैंने इसमें कवर कर दी और कुछ चीजें मुझसे मिस आउट हो गई तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो ये सारी बातें आप लोगों को मैंने बता दी। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को मेरी मेहनत और ये वीडियो अच्छी लगी है और रिव्यू पसंद आया तो और भी वीडियोस को चेकआउट कीजिएगा। अब बस लास्ट में इतना बोलूंगा, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और do not forget to like, subscribe, comment and share. Next video तक के लिए बाय बाय।